देखिए क्वेश्चन है, हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है, थोड़ा सा हटके है। आप अगर इसका ऑप्शन देखते हैं तो 7 P M, 8 P M, 5 P M, 10 P M. Height and distance को टाइम के साथ कैसे रिलेट किया है आपको समझ में आएगा, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ने के कंसेप्ट क्या है वो समझ में आएगा, एप्लीकेशंस क्या होते हैं वो समझ में आएगा। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। A harbour lie in a direction 60 degree, एक बंदरगाह पे है ना, 60 degree Southof West from a port and a distance of 30 kilometre from it. A ship set out of the harbour at noon and sail due east as 10 kilometre per an hour. The time at which the ship will be 70 kilometre from the port. Okay, अब क्वेश्चन ये कहता है कि एक बंदरगाह पे है ना एक जहाज है जिसको कि ऐसा समझ लीजिए, ये नॉर्थ हमारी डायरेक्शन के हिसाब से देखें तो नॉर्थ साउथ, ये हो गया ईस्ट और ये हो गया वेस्ट। यहां से आपने एक जहाज को रवाना किया 60 डिग्री साउथ वेस्ट में, राइट। ये 60 डिग्री साउथ वेस्ट में आपने रवाना किया, कितने किलोमीटर? 30 किलोमीटर। अब ये यहां आके रुक गया, ठीक है। और फिर आपने इसको क्या करा, देखिए बोला है distance 30 kilometre from it, a ship set out from the at noon and sail out due east in 10 kilometre per hour. अब ये यहां से ईस्ट की डायरेक्शन में 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है। कितना डिस्टेंस है वो बात की बात करते हैं, ठीक है। अब आपने देखा नून लिखा है यहां पर, नून का मतलब हमेशा याद रखना, नून मतलब टाइम नहीं लेंगे, नून मतलब 12 बजे। 12 बजे आपने यहां से इसको ईस्ट की तरफ चलाना चालू किया और ये 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है जहाज, शिप चल रहा है। अब बोला है the time at which the ship will be 70 kilometre from the port, मतलब जिस पॉइंट से ओरिजिनली आपने साउथ वेस्ट चलाया था उस पॉइंट से जब शिप को देखा जा रहा है तो ये 70 किलोमीटर के डिस्टेंस पे था। तो आपको ये बताना है कि इस पॉइंट से, ए पॉइंट से बी पॉइंट तक पहुंचने में कितना टाइम लगा, यानी कितने बजे पहुंचा होगा अगर ये 12 बजे चला है। तो क्वेश्चन ये था, आप क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, बड़ी जल्दी आपसे हो जाएगा। ये 30 है, ये 70 है। यहां से अगर हम एक सीधे सीधे परपेंडिकुलर लाइन ले लें तो ये अगर एंगल 60 डिग्री है तो ये एंगल 30 डिग्री होगा। ये एंगल नहीं पता अभी फिलहाल में, थीटा मान लेते हैं, क्योंकि हमें ये बोला है कि पोर्ट से देखने पर बंदरगाह से 70 किलोमीटर के दूर पर, कितने एंगल पे नहीं पता। पर एक अच्छी बात है कि ये एंगल 30 डिग्री है, अच्छा ये एंगल आपको पता है 90 है, तो ये एंगल 60 होगा। अब हम इसकी हेल्प से एक तो ये ए बी और इस पॉइंट को मान लेते हैं डी, ये डिस्टेंस भी निकाल लेंगे और ये डिस्टेंस, और जितना डिस्टेंस होगा 10 किलोमीटर पर आवर के रेट से हम डिस्टेंस बता देंगे। तो सबसे पहले अगर मैं इस वाले डिस्टेंस की बात करूं, इसको नाम हम एफ दे देते हैं, इस वाले ट्रायंगल की बात करें तो इसमें मैं आपसे बोलूं, ध्यान दीजिएगा, अगर मैं आपको इससे बोलूं, ये देखिए ये 60 डिग्री बोला था 30, तो पहले अगर मैं आपसे बोलूं कि ये निकालना है, ये 30 है डिस्टेंस बेटा, मान लो अगर मैं आपसे बोलूं कि कॉस 60 क्या होगा, ठीक है 30 से भी कर सकते हो आप, साइन 30 कर लीजिए, साइन 30 क्या होगा, ठीक है, तो साइन 30 क्या होगा, तो आप बोलते AD upon hypotenuse 30 and this is one by two equal to AD 30, तो एडी की वैल्यू आ गई 15, यानी ये वाला डिस्टेंस तो मुझे मिल गया 15। ये वाला भी डिस्टेंस निकाल सकते हैं, कैसे, अभी आपने लिया था साइन, अब ले लीजिए cos, cos 30 equal to F D upon 30, this is root three by two equal to F D upon 30, ये कैंसिल 15, तो एफ डी आ गया 15 रूट थ्री, यानी मुझे ये लेंथ भी मिल गई 15 रूट थ्री। अब एक तरह से ये राइट ट्रायंगल है, तो पाइथागोरस थ्योरम से हम ये डिस्टेंस भी निकाल सकते हैं, राइट, पाइथागोरस थ्योरम से ये डिस्टेंस निकाल सकते हैं, यानी आप बोलोगे कितना, 70 का स्क्वायर इक्वल टू 15 रूट थ्री का स्क्वायर प्लस बीडी का स्क्वायर। तो आप जब बीडी का स्क्वायर सॉल्व, अ, करके निकालोगे तो ये आएगा 65। ये आप लोग निकाल लेना, अभी मैंने टाइम बचाने के लिए डायरेक्ट लिख दिया, ये आ गया। तो टोटल जो डिस्टेंस हुआ ट्रेवल, वो हुआ टोटल डिस्टेंस 80 किलोमीटर का। अब 80 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल हुआ, पर घंटे एक 10 किलोमीटर चल रहा है, तो यानी 8 घंटे लगेंगे, 8 आवर, क्योंकि 10 किलोमीटर की स्पीड है। तो 12 बजे चलना चालू किया तो ये 8 बजे बी पॉइंट पर होगा, यानी आंसर होगा 8 पी एम। नोट कर लीजिए।